हलो फ्रेंट्स, वेलकम बैक टू आर निव वीडियो और हमारे इस नए वीडियो में बात करने वाले एक नए फंडामेंटल राइट की और उस फंडामेंटल राइट का नाम है कल्चरल एंड एजूकेशनल राइट ठीक है, इसमें दो आर्टिकल्स है, आर्टिकल 29 और 30 ठीक और अपने दोस्तों साथ शेयर कर लिजे, क्योंकि जो भी NDS, EDS, CAPF की त्यारी कर रहे हैं, ठीक है, या फर IS की त्यारी कर रहे हैं, और उनको अपने पॉलिटी और इनको बनाना है, ठीक है, वो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही helpful रहने वाला है, ठीक है, अब आगे बढ हमारी जो देश में Minorities हैं, उन से Related हम बात करेंगे, यहां पर मैं पढ़ता हूँ कि Protection of Interest of Minorities, सबसे पहले मैं आपको यह बता जाता हूँ कि Minorities होते क्या है, Minorities का मतलब यहां पर यही है कि अलप संख्या, इसको हिंदी में कर हम कहें तो अलप संख्या, ठीक है, अलप संख् अगर अपने देश की बात करते हैं, Compared to Hindu कम है, या जो Government उन लोगों को, उनकी जो संख्या है वो काफी कम है, ठीक है, इसका मतलब होता है Minorities, जहां पर जैसे कि हम बोलते हैं, Majority and Minority, Majority का मतलब, अगर अगर इंडिया में अगर अपना Counting की जाए, तो Hindu की Population as compared to other category के लोग ज इसाई हों, बुद्धिजम हों, जैनिजम हों, कोई भी हों, तो Government उनको Minorities बोलते हैं, ठीक है, तो वो लोग Minority category में आते हैं, ठीक है, अब यहाँ पर अपना जो statement है, वो statement यह है, कि Any section of the citizen residing in the territory of India, और any part there of having a distinct language, script or culture of its own shall have the right to conserve the same, यहाँ पर देखो आपको यह चीज कही जैना कि थोड़ी बहुत समझ में आई होगी, लेकिन मैं आपको explain करता हूँ, देखो, सबसे पहले मैं आगे चलता हूँ, देखो, सबसे पहले मैं आपको एक चीज बता दू कि Minorities जो अना, दो तरह एक ही हैं अपने देश में, और वो कौन-कौन सी हैं, सबसे पहले आती है religious minority, दूसरी आती ही linguistic minority, इन दोनों में क्या difference हैं वो मैं आपको आगे बताऊँगा, ठीक है, और एक और चीज की जो minority की definition हैं वो अपने Indian constitution में given नहीं है, यानि कि अपने list में एक और word आइड हो गया है, minority word, ठीक है, इस minority word की कोई भी specific definition अपने constitution में given नहीं है, तो कौन-कौन स the word है, ठीक है, अब हम बात करते हैं कि those people, यानि कि minority के मतलब क्या मैंने आपको बताया, वो लोग जो की कम है numbers में as compared to other category, यानि कि as a compare करें Hindu category से, तो जो और जो categories हैं और उनके जो numbers है, as a numbers में वो उनके digits में, accounting में बहुत कम है, उनको हम minority करते हैं, ठीक है, जैसे कि कौन-कौन Muslim, Sikh, Christian, Buddhism, Jainism, etc. as less compared to Hindu, so this means minority, ठीक है, आप समझ गयोगे, अब यहाँ पर बात करते हैं कि इस culture की बात करें, यहाँ पर एक culture word भी आया, यहाँ पर यह बताया गया है कि हर धर्म को, हर category को, हर minority हो, चाहे majority हो, ठीक है, यहाँ वो हिंदु हो, चाहे मुसलिम हो, चाहे सिक, हिस ठीक है, अपने कार्ले करने के तरीके, अपना धर्म, अपना भगवान, अपनी पूजा पाठ, इन सब को, इन सब को बचाने की हर किसी को अपना हक है, अधिकार है, ठीक है, मुसलिम यह नहीं कि कि जैनिजन धर्म के भगवान को, उनके culture को, उनकी language को destroy करे, ठीक है, अगर ऐसा नहीं हिंदू धर्म अगर मेजोरिटी में हैं अगर बहुत ज़ादा अमाउंट में हैं काउंटिंग में हैं तो जाके minority जो categories की लोग हैं उन लोगों के culture लेंग्वेज को खतम करने के कोशिश करें नहीं या पर हर किसी की category की जो भी लोग हैं चाहिए वो हिंदू मुसलि होगे होगे ठीक है यह लेकिन यहां पर एक चीज आपको और डाउट में आई होगी वो यहां पर यह कि अपने article 29 में तो लिखा है protection of interest of minorities ठीक है एक तरफ हमने statement उपर heading में लिख दिया minorities लेकिन statement में जो clause 1 है उसमें लिखा है any section of the citizen अब any section of the citizen क्यों लिखा है देखो यह हमा है कि जो article 29 है वो सिर्फ वो सभी के लिए ऐसा नहीं है कि सिर्फ minorities के लिए ठीक है अब अगर मैंने ऊपर article 29 में अगर अपने constitution में protection of interest of minorities लिख दिया है तो लिख दिया है अब ऐसा नहीं कि उसको खतम करने के लिए उस word को हटाने के लिए हम amendment करे changes करे नहीं वो बस ऐसा नाम के लिए लिखा हुआ है लेकिन article 29 जो clause 1 है वो सभी category लोगों के लिए यानि कि सारे citizens के लिए देश के हर एक नागरिक के लिए है ठीक है वो अपने देश में यानि कि भारत के अंदर के जो भी इलाका है उसमें जो भी citizen रह रहा है ठीक है जो भी नागरिक अपने देश का है देश का जो भी citizen है और वो किसी भी category का हो कोई मतलब नहीं कोई matter नहीं करता ठीक है उसको अपना culture बचाने का अपनी language बचाने का अपनी script बचाने का उसको अपने पास पूरा right है उसको बचाने का ठीक है तो यह बताया क्या है एक और चीज बताएगी है वो क्या कि हमें क्य culture को destroy करने कोशिश करें आपकी language को छीने आपके category को कतम करने कोशिश करें तो government के पास यह right नहीं है अब बात करते हैं if state or any individual do this अगर कोई भी चाहे वो state or government या कोई भी ऐसे individual person अगर आपका यह हधिकार आपसे छीनता है आपका right आपसे छीना जाता है तो आप supreme को directly जा सकते ह ठीक है और next बात करते हैं और यह जो article है अपना article 29 यह article सिर्फ और सिटीजन्स के लिए यानि भारत के नागरिक के लिए foreigners के लिए नहीं है इसका मतलब अब यह होता है कि अगर मानलो आप रह रह रहे हो आप गाए भैंस पाल रहे हो ठीक है आप उसका दूद निकाल रहे हो उसकी गोबर से चीज़े बना रहे हो ठीक है जो कि गाउं बगरा में आपने देखा होती होंगे ठीक है अब ऐसा नहीं कोई foreigner अगर अगर इंडिया में रहता है और इंडिया में आकर वो आपसे कहे कि तुम ऐसा कैसे कर रहे हो या फिर foreigners में meat mask खाया जाता है तो वो जानव भोजन खाएंगे और ऐसे रहेंगे आपका एक culture है और अगर वो foreigner आपसे यह कहता है तो मैं ऐसे कैसे कर रहे हमारे हैं जो खाना है वो भोजन है वो जीब को हजीब की हत्ते अगर कि हम उसको खाते है तो ऐसा नहीं है तो तुम उसको धक्के मारके निकाल सकते हो वहां से आर्टिकल में कोई भी रोल नहीं है यह आपका अधिकार है आपके लिए यह आर्टिकल बनाया गया ठीक है और दूसरी चीज़ मैंने आपको बताई कि यह जो आर्टिकल 29 है यह सभी citizens के लिए सिर्फ minorities के लिए नहीं है अब मैंने आपको बताया कि linguistic minority में क्या डिफरेंस है linguistic minority देख जो समय आपको example नो कि Mumbai यानि महराष्ट की तरफ अगर आप जाते हो तो वहाँ पर Marathi लोग रहते हैं ठीक है वहाँ पर लोग Marathi language यूज करते हैं तो अगर आप देखते हो कि Marathi language की जादा amount में जो population है जो counting है वो आपको Marathi में जादा देखने को मिलेगी as compared to India इंड तो अगर वहाँ की majority को देखा जाए तो उस अगर compare किया जाए इंडिया की population से तो उस जगह की population को है उस जगह की Marathi बोलने वाली category को हम linguistic minority कह सकते हैं ठीक है और religious minority आपको मैं बताई चुगा हूँ कि religious minority में all over India आप देख सकते हूँ चाहे वो Hindu, Muslim, Sikh, इसाई, Jainism, Buddhism, Christian यह सार वो आ जाते है religious minority में लेकिन अगर एक particular जगह पर particular लोग मतलब कुछ amount के लोग मतलब अगर मैं बात करूँ करोड़ों की आबाद में 1500 लोग या 2000 लोग या 5000 लोग ही सरफ उस चीज को उस culture को उस language को adopt किये हुए और वो एक ही जगह पर available है ठीक है उसको हम linguistic minority कह देते हैं जैस सकते हो और कहा जाता है कह सकते हो इसका मतलब ही होता है linguistic minority का मतलब ठीक है अब आगे जलते हैं दूसरा clause अपना क्या कहता है दूसरा clause कहता है नो citizen shall be denied admission into any educational institutions maintained by the state or receiving aid out of state funds on grounds only of religion, race, caste, language और any of them यानि इस statement के अगर मैं बात करता हूँ कि कोई भी भारत का कोई भी नागरिक कोई भी नागरिक हो और वो किसी भी educational institute में educational institute मैं institute की बात नहीं कर रहा नए लास्ट आटिकल मैं बात कर हे एक institute की बात करीग तो एगर वहाँ जाके admission कोई भी हो सकते हैं जैसे कि medical hospital या फिर कुछ भी हो सकते है यहां पर educational institution की बात करीगे धियां रखना तो education अगर भारत का कोई भी नागरेक अगर वहां जाकर एड्मिशन लेना चाता है पढ़ना चाता है ठीक है तो कोई भी इंस्टीट कोई इंस्टीट उसको किन किन चीजों पर देखके डिस्क्रिमेरेट नहीं करेगा वह आ जाता है रिलीजन ठीक है रेस यानि की कास्ट गवर्मेंट हो उस चीज़ पर डिस्क्रिमिनेशन कर सकती है और वो कौन-कौन से आ जाते हैं यहां पर देश में सरकारी स्कूल होंगे समझो आप मैं क्या कहना चाहरूं इस भारत देश के किसी भी नागरिक के लिए अगर वो नागरिक सरकारी स्कूल अपने भारत देश में जितने भी सरकारी स्कूल हैं जो सरकार की द्वारे स्कूल चलाए जा रहे इंस्ट्यूट्स चलाए जा रहे रहा है और अगर बच्चा पढ़ना चाहता है और वो करना चाहता है तो सरकार्द्र अगर पर अपने घरव करेगे रिलिजियस, आश्क्र्म पर छान्ध remains कि कई ऐसे college schools होते हैं जो सिर्फ girls के लिए होते हैं specific ठीक है वहाँ पर gender mention नहीं है sex mention नहीं है तो government आपको discrimination कर सकती है in clause 2 में किसकी आदार पर based on gender यानि कई जो होते हैं कई girls और schools and colleges होते हैं वहाँ पर अगर आप चाओ admission मिल जाए नहीं मिलेगा आपको ठीक है तो यह होता है article 29 अपना end ठीक है अब एक और चीज़ बने बता देता हूँ कि article 15, 16, 19, 29 and 30 is only for citizens मैंने आपको पहले भी बता चुक हो not for foreigners याद रखना ये question आप से पूछे जा सकते हैं options आपको दे दिये जाते हैं मान लो article 15 है 16 है, 19 है या फिर इनको हटा के कोई एक ऐसा article डाल दे हैं हम यहाँ पर जैसे कि हम डाल देते हैं 28 आप से पूछा जा सकता है इन में से कौन सा article foreigner के लिए है और तो आप यहाँ पर बोल सकते हैं 28 ठीक है मतलब foreigners के लिए भी है फिर citizens के लिए to establish and administer education institutions इसको मैं आपको explain करता हूँ यहाँ पर यह वाला जो article 30 article 30 की बात करते हैं हम article 30 की बात कर रहे हैं इसमें बताया गया है कि यह वाला जो article 30 है ना यह सभी citizens के लिए नहीं है article 29 में अब आप contradiction देखूँ कि article 29 में आपने अगर देखा हो तो word mention कि है minorities लेकिन वहाँ पर supreme कर ने कहा कि article 29 सभी citizens के लिए लेकिन article 30 में कहा गया है कि यह वाला जो article है specific यह सिर्फ और सिर्फ minorities के लिए तो not for all sections means not for all citizens only for minorities याद रखना सिर्फ और सिर्फ minorities के लिए कौन कौन सी minorities सिख, इसलाम, कृष्टियन पार्सी, बुद्धिजम, जैनिजम यह जितनी भी minorities केटेगरी में आती है उन सब के लिए याद रखना ठीक है article 30 article 30 हमें right देता है give right to these categories that if you want to open अगर ठीक है article 30 आपको क्या बताता है article 30 आपको हक देता है आपको अधिकार देता है कि आप अपनी categories के लिए, आप अपनी category के लोगों के लिए, ठीक है आप अपने धर्म के लिए, अपने culture के according अपनी language के according, अगर कोई ऐसा specific school, educational institutes अगर आप कोई भी छिग खोलना चाते हो आप चाते हो कि उन educational institutes में या फिर उन coaching institutes में, सिर्फ और सिर्फ आपकी category के बच्चे, या आपकी उस school से, उस institute में आपकी language के बारे में पढ़ाया जाए, आपके धर्म के बारे में पढ़ाया जाए, तो आपको हक है आपको right है ठीक है, आपको खुद के अपने level पे, educational institutes खोलने का पूरा हक है, और उसमें government कोई भी छेटचाड नहीं करेगी, but in that school, if they want to teach about religion मतलब उस school में, अगर वो अपने religion के बारे में पढ़ाना चाते हैं, तो उनके पास पूरा हक है, ठीक है, और अगर government आपसे ये property, या फिर उस जगह को छीनती है, अगर government आती है और कहती है, कि भाई आप अपने school यहां से हटाओ, ठीक है, आपने school अटाओ, हम यहां से flyover निकालेंगे, यहां से highway निकलेगा, यहां से, यहां पर हम government building बनावाएंगे, hospital बनावाएंगे, तो उसके लिए government आपको compensation देगी, आपको पैसा देगी, उस उतनी कीमत का आपको पैसा देगी, और अगर नहीं देती है, तो आप Supreme Court जा सकते हो, और यह सिर्फ सिर्फ minorities को लेके है, क्योंकि दफ़र मैंने आपको बताया कि right to property, right to property, जो word है, जो article है, वो fundamental rights में नहीं आता है, ठीक है, लेकिन वो जो right to property है, वो सभी citizens के लिए है, यानि कि all over India national level पर इसमें personal property की बात करेगे, इसमें सभी citizens के लिए बात करेगे, लेकिन जो article 30 है, इसमें सिर्फ सिर्फ minorities के लिए कहा गया है, कि minorities अगर अगर अपने education institutes या, कोई coaching institute या, कुछ भी ऐसा खोलते हैं, कोई भी school खोलते हैं, college खोलते हैं, और जहां पर वो अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, अपने धर्म का बढ़ावा कर रहे हैं, अपनी culture को, अपने वहां की चीजों को save कर रहे हैं, और government और उस जगह को छीनती है, अगर लेना चाहती है, तो government आपको उस level पर compensation देगी और compensation नहीं देती है, तो आपके पास पूरा हक है, आप Supreme Court जा सकते हो, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ minorities level पर Supreme Court जा सकते हो, लेकिन right to property वर्ड जो है ना, वो अपने इस fundamental right में नहीं है, उसको कहाँ पर डाल दिया है, 300 में, ठीक है, याद रखना, लेकिन अगर मैं बात करूँ, अगर फिर आपके मन में question आएगा कि minorities अगर अपने educational institutes खोल सकते हैं, coaching institute खोल सकते हैं, school खोल सकते हैं, college खोल सकते हैं, तो हिंदू लोग कैसे खोलेंगे, तो हिंदू लोगों के लिए, यानि कि साभी citizens के लिए article कौन सा है, 29 है, जिसमें all citizens की बात करीगे है, लेकिन article 30 में बात करें, तो सिर्फ और सिर्फ minority को लेके बात करीए, फोर हिंदू, अगर आपको college बनाना है, institute बनाना है, तो आपको article 26 and 29 आपको right देते हैं, ठीक है, and in article 30 only for minorities, याद रखना, article 30 सिर्फ और सिर्फ minorities के लिए, लेकिन अगर आपको institute, school, college खोल ले है, तो आपको 26, article 8, article 29 आपको right देता है, ठीक है, लेकिन minorities ही सिर्फ Supreme Court जा सकते हैं, अगर government को उनका compensation नहीं देती है, या उनको property को लेके कोई भी issue to create होता है, तो, ये rights मिले हैं, किसको minority level को, आयोप आपको समझ में आ गया होगा, article 21, article 30 का difference, ठीक है, अब हम बात करते हैं, concept के बारे में, absolute right and relative right, मैं आपको कुछ concept बता देता हूँ, absolute right वो होता है, देखो, जिसमें restrictions नहीं होती, कोई भी reasonable restrictions नहीं होती है, ठीक है, relative right में reasonable restrictions ह होती है, जैसे कि example में बता हूँ, article 24 में बात करीगे, child labor की, कि यहाँ पर restrictions है, यहाँ पर restrictions क्या है, कि 14 साल के बराबर या 14 साल से कम के age के बच्चों को child labor नहीं, मतलब काम करना जो factories, industries में allowed नहीं है, ठीक है, article 17 में बात करीगी, untouchability की, ठीक है, चुवा चूत भेदबाओं नहीं कह सकते हो, वहाँ पर reasonable restrictions है, ठीक है, relative में बात करीगी, reasonable restrictions की, जैसे कि article 19, right to freedom, means TV news, relative right कहा है, आपर reasonable restrictions है, कि आपको right तो मिला है, freedom का, आप बोल सकते हो, कुछ भी चाप सकते हो, कुछ भी news वगरा में, आपको right to move है, right to property है, right to speak है, ठीक है, speech है, सब कुछ है, आपको right to freedom है, article 19 आपको सारे हक देता है, बोलने के, ठीक है, घूमने फिरने के, लेकिन ऐसा नहीं कि अगर आपको बोलने का हक दिया है, तो आप किसी के बारे में भी उल्टा पुल्टा बोलो, ठीक है, आपको कुछ भी बोलने की, यसे भी नहीं कुछ भी बोलो, आप बोलो कि मैं एक reasonable restrictions है, तो उसको हम कहते है, relative right, और जहाँ पर कोई reasonable restriction नहीं है, बहाँ पर absolute right, ठीक है, लेकिन एक question है, आपको Indian में आपको बता दे रहे हैं, एक answer, वो आप याद रखना, आपके exam में काम आएगा, accept article 24 and 17, all other fundamental rights are relative right, यानि कि सिर्फ 24 और 17, ठीक है, article 24 and article 17, सिर्फ absolute right है, ल सारे relative right है, तो अगर आपको question आता है, absolute right या, relative right को लेकर, कि इन में से कौन सा right absolute है, कौन सा relative है, तो आप याद रखना, सिर्फ article 27 and 17 absolute है, बाकी other सारे fundamental rights, relative right है, ठीक है, याद रखना, अब इसी एक साथ हमारा ये वीडियो end होता है, आपको article 29 and article 30 समझ में आ क्या हुआ, अब मैं बात कर रहा था, उस surprise के वरें, वो surprise guys ये है, कि आप हमारे जो channel है, एक January तक का एक target है, कि हमारे 1K subscriber साब पूरे कराओ, support करो, ठीक है, like and share करो, अपने दोस्तों सा share करो, इसके बतले में हमारे channel आपको एक fast track की wrist watch देगा, ये just हमारे यूपिस subscriber जो aspirants है, उनके लिए है, मिलते हैं, मिलते हैं next video में, thank you and have a good day, bye bye